विश्वं दर्पण दृश्यमान नगरी तुल्यं निजांतर्गतं पश्यनात्मनि मायया बहिर्बोधभूतं यथा निद्रया या साक्षात् कुरुते प्रबोध समये स्वात्मानम् एवाद्वयं तस्मै श्री गुरुमूर्तये नमः। इदं श्री दक्षिणामूर्तये। वसुदेवसुतं देवं कंसचाणूरमर्दनं देवकी परमानंदं कृष्णं वंदे जगद्गुरुं। नारायणं नमस्कृत्यं नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरयेत्। ओम। इस वीडियो में चौथे अध्याय का तेरहवां श्लोक, ठीक है, क्या है? चातुर्वर्ण्यम मया सृष्टम गुणकर्म विभागशः तस्य कर्तारमपि माम हम्म, विद्ये अकर्तारम अव्ययम। ठीक है, भगवान कहते हैं कि मैंने क्या किया है। भगवान क्या कहते हैं? भगवान कहते हैं कि गुण और कर्मों के विभाग पूर्वक इन चारों वर्णों की रचना मैंने की है, किंतु इनका कर्ता होने पर भी तुम मुझ अविनाशी परमेश्वर को अकर्ता ही समझो। यद्यपि व्यवहार दृष्टि से चारों वर्णों को मैंने ही रचा है, तथापि क्या है, परमार्थ दृष्टि से तुम मुझे अकर्ता ही जानो, क्योंकि तत्ववेत्ता को कर्म नहीं बांधते। मैं सृष्टि के उत्पत्ति, स्थिति और संहार रूप कर्म करते हुए भी इनसे असंग हूँ। परमार्थतः ये सब संसार माया मात्र है, इसे मैं माया द्वारा रच ही रचता हूँ और माया मोहित पुरुषों को कर्ता भोक्ता भी जान पड़ता हूँ, परंतु तत्ववेत्ता मुझे नित्य शुद्ध बुद्ध मुक्त ही देखते हैं। तत्ववेत्ता मन बुद्धि का साक्षी होता है, अतः वो व्यवहार दृष्टि से सब कुछ करता हुआ भी वस्तुता कुछ नहीं करता। एक ही तत्ववेत्ता कर्ता और अकर्ता दोनों कैसे हो सकता है, ये प्रश्न उठाया। तो उत्तर हो, ईश्वर और तत्ववेत्ता दोनों में विरुद्ध धर्म रहते हैं। ठीक है, दोनों का विरुद्ध धर्माश्रय तत्व है, शास्त्र सम्मत है। ईश्वर दृष्टि से जो सर्वकर्ता और सर्वभोक्ता है, वही शुद्ध ब्रह्म दृष्टि से अकर्ता और अभोक्ता भी है। इसी प्रकार जो तत्ववेत्ता बुद्धि साक्षी रूप से अकर्ता अभोक्ता है, वही देह दृष्टि से कर्ता और भोक्ता भी है। तो प्रश्न होता है तो फिर ईश्वर और तत्ववेत्ता में क्या अंतर है, हैं? तो ईश्वर नित्य मुक्त है और तत्ववेत्ता जीवन मुक्त है। समझ में आया? <clears throat> ईश्वर ज्ञान स्वरूप है, गुरुओं का भी गुरु है तथा तत्ववेत्ता को ज्ञान हुआ है। ईश्वर सर्वज्ञ है तथा तत्ववेत्ता स्वरूप दृष्टि से सर्वज्ञ होते हुए भी देह दृष्टि से अल्पज्ञ है, परंतु ये भेद व्यवहार की दृष्टि से है, परमार्थ परमार्थता तो दोनों में अभेद ही है। समझ में आया? मतलब ये हमने प्रसंग बस बताया है आपको।
इसी प्रकार उन्होंने बताया, भगवान कहते हैं मैंने गुण विभाग और कर्म विभाग से चातुर्य वर्ण की सृष्टि की है। चातुर्य वर्ण के सृष्टा हैं भगवान, गुण विभाग कर्म विभाग। <clears throat> मतलब पहले प्रकृति का गुण विभाग और कर्म <clears throat> कर्म संस्कार का कर्म विभाग अनादि है। जीव भी अनादि है, वो काल से कर्म करता आया है, इसलिए कर्म विभाग भी अनादि है, और प्रकृति गुणमयी है, इसलिए गुण विभाग भी अनादि है। हम्म? इस प्रकार गुण विभाग और कर्म विभाग दोनों, ठीक है, इस प्रकार गुण विभाग और कर्म विभाग दोनों के अनुसार चातुर्वर्ण के सृष्टा भगवान है। अच्छा, जो सिर है इसमें दो आंखें, दो कान, दो नाक, एक मुख, ये सब उसमें रहते हैं। इसको किसने बनाया? उसी ने जिसने दो हाथ बनाए, ठीक है, दो पैर बनाए, उसी ने बनाया, स्वयं बनाया। भगवान कहते हैं मया तेनेव उपादानेन भूतेन सृष्टा, मैं ही सर्वोपादान हूँ, गुण कर्म तो निमित्त हैं। मैंने ही वैश्वानर होकर शूद्र की सृष्टि की है, मैंने ही तेजस हिरण्यगर्भ होकर वैश्य की सृष्टि की है, मैंने ही प्रागेश्वर होकर क्षत्रिय की सृष्टि की, मैंने ही तुरी ब्रह्म के रूप में ब्राह्मण की सृष्टि की है। <clears throat> यही तो चातुर्य वर्ण, इसको जान लोगे तो तुम्हें ब्रह्म ज्ञान हो जाएगा। तस्य कर्तारमपि माम, अगर तुम्हें बतलाने बना, बनाने वाले की खोज हो तो जान लो कि मैंने बनाया है। लेकिन महाराज आपने ये बढ़ई लोहार का काम कब से शुरू कर दिया? बोले हैं <laughs> हम्म। लोक व्यवहार की दृष्टि से चातुर्य वर्ण का करता हूं, तथापि वस्तुता क्या है, अव्ययम अकर्तारम विद्धि, मैं, मैं न बनता हूं और न बनाता हूं। अब देखो ना, बड़ी मजेदार बात, पहले तो कह दिया मैंने किया करता हूं, बाद में बोलते हैं छूट गया वही, ठीक है, मैंने बनाया, फिर बाद में बोल दिया मैं कुछ नहीं बनाता हूं। हम्म नहीं, इसके बाद आगे का श्लोक है, क्या है, तेरह हो गए थे ना, चौदहवां श्लोक है। हम्म क्या है? <clears throat> न माम कर्माणि लिंपन्ति न मे कर्मफले स्पृहा इति माम यो अभिजानाति हम्म, कर्मर्भिन्न स बध्यते। चौदहवां श्लोक। मुझे कर्म फल की इच्छा नहीं है और कर्म मुझे बांध नहीं सकते, इस प्रकार जो मुझे भली भांति जानता है वो कर्मों से नहीं बनता। यह श्लोक जीवन मुक्त और ईश्वर दोनों के विषय में लग सक, मतलब घटित हो सकता है। गीता में यह दिखाया गया कि भक्ति करते हुए भी कर्म नहीं बांध सकते। फिर ज्ञान के विषय में तो कहा ही, तो कहा ही है, क्या कहा है? ज्ञानाग्नि ही सर्वकर्माणि भस्मसात कुरुते तथा, अर्थात अर्जुन ज्ञान रूप अग्नि सभी कर्मों को भस्मीभूत कर देता है। यहाँ ये कहा गया है कि निष्काम कर्म बंधन के कारण नहीं बनते, ये कितनी कठिन बात है कि जो रोटी बनाता है उसके कपड़ों में हल्दी आदि का धब्बा न लगे, इसी प्रकार कर्म करते हुए भी उनसे लिप्त न हो, ये बड़ी कठिन बात। इति माम यो अभिजानाति, ऐसा जो अच्छी तरह जानता है, इसका तात भी तात्पर्य केवल जानने में नहीं, प्रत्युत शास्त्र द्वारा ऐसा अनुभव करने में है कि मैं कर्म और योग से सर्वथा असंग हूँ। ऐसा होने पर ही विद्वान कर्मों से लिप्त नहीं होता। ऐसी स्थिति सिद्ध पुरुषों की ही होती है, वे बंधन में नहीं पड़ते और ऐसा जानकर ही पूर्ववर्ती मुमुक्षुओं ने कर्म किए थे। तुम भी मुमुक्षु हो, इसलिए ऐसा ही करो। ठीक है, ऐसा ऐसा बताया उन्होंने। हम्म, अब इसका जो है आगे कौन सा पंद्रहवां श्लोक आ सकता है? पंद्रहवां श्लोक हम्म क्या है? एवं ज्ञात्वा कृतम, हम्म एवं ज्ञात्वा कृतम कर्म, क्या है? पूर्वैरपि मुमुक्षुभिः कुरु कर्मेव तस्मात्त्वं पूर्वे पूर्वतरम पूर्वतरम कृतम। पहले जो जनकादि मुमुक्षु हुए हैं उन्होंने ऐसा जानकर ही कर्म किए थे, अतः तुम अपने पूर्व पुरुषों से भी पहले हुए पुरुषों के लिए हुए कर्म का ही आचरण करो। मुमुक्षु शब्द से यहाँ प्रेमी भक्त अभिप्रेत नहीं है, <clears throat> उसे तो ज्ञान मिश्रा, ज्ञान निष्ठा भक्तियुक्त समझना चाहिए। यहाँ कर्म शब्द से निष्काम कर्म और निष्काम उपासना दोनों ग्रहण करने चाहिए। जीव अपने कर्मों के अनुसार जन्म लेता और भगवान उन भक्तों के लिए अवतार धारण करते, इसलिए वे कर्म से नहीं बंधते। कर्मों की गति बड़ी गहन है, इसलिए यहाँ कर्मानुष्ठान पर जोर डाला गया है। ज्ञात्वा शब्द से यहाँ शास्त्र ज्ञान समझना चाहिए, तत्व ज्ञान नहीं। इसी से भगवान कहते हैं कि अंतःकरण की शुद्धि के लिए निष्काम कर्म करो। यहाँ पर ये मतलब अभिप्राय ऐसा लगा सकते हो आप। हम्म। अब इसमें बहुत सारी चीजें आगे हैं, जैसे भगवान कहते हैं पहले मुमुक्षुओं ने ये समझकर ही कर्म किया कि अंतोगत्वा कर्तत्व और भोक्तत्व से कर्तापन और भोक्तापन से मुक्त होना ही है। हम्म? इसलिए अर्जुन तुम भी कर्म करो। पहले के लोग, पहले से जो लोग जिस परंपरा का पालन करते आए उस परंपरा के परित्याग का कोई कारण नहीं है। ठीक है, हम्म ठीक है। अब इसमें क्या है, लोग निष्कामता की डोंड, वो पीटते तो हैं डोंडी, लेकिन कि हम निष्काम हैं, निष्काम हैं, हैं, लेकिन ये नहीं समझते कि आठ वर्ष के बच्चे के जीवन में आठ वर्ष जोड़ दिया गया है, वो कितना लाभदायक है, हैं? तुम्हारी दृष्टि में भले इसका कुछ फल नहीं मिलेगा, कुछ फायदा नहीं होगा, स्वर्ग भी नहीं मिलेगा, लेकिन आठ मिनट निष्काम कर्म तो किया करो। इसकी आदत पड़ी रहेगी तो आगे चलकर भी और भी अच्छे काम करोगे। इसलिए भगवान कहते हैं कि हमको अगर अपने अंतःकरण से कुछ हटाना है और उसमें कुछ बढ़ाना है तो पूर्व मुमुक्षुओं की तरह, बाप दादाओं की तरह कुछ ना कुछ करना ही पड़ेगा। कर्म के सिवाय अंतःकरण के शुद्धि का और कोई मार्ग नहीं है। अगर मैल छुटाना है तो साबुन लगाना ही पड़ेगा। इसलिए, लेकिन इसका अर्थ ये नहीं कि मैल छूट जाने पर साबुन को पोते रहोगे, नहीं, साबुन को भी धो डालो।
पर पहले मैल छूट जाए तब। समझ में आया? ये मतलब है यहाँ पे। हम्म इसके आगे क्या है? इसके आगे सोलहवां अध्याय, ये सोलहवां श्लोक है। क्या है सोलहवां श्लोक? सोलहवां श्लोक है किम कर्म। हम्म <clears throat> सोलह श्लोक है किम कर्म, किम कर्म किम कर्मेति हैं कवयो अप्यत्र मोहितः तत्ते कर्म प्रवक्ष्यामि यच ज्ञात्वा मोक्ष से अशुभात। हम्म मतलब कर्म क्या है और अकर्म क्या है, इस विषय में दूरदर्शी पंडित भी मोह में पड़ जाते हैं। अतः मैं तुम्हें भले प्रकार से कर्म कहूंगा, बताऊंगा, जिसे जान लेने पर तुम संसार रूप अशुभ से मुक्त हो जाओगे। अब यहाँ प्रश्न है, शास्त्रों ने आत्मा को जानने से मुक्ति बताई, फिर कर्म को जानने से मुक्ति कैसे होगी? हैं? उत्तर ये हो सकता है कि आत्मा तो जानने की वस्तु नहीं है, जाना तो कर्म ही जाता है, कर्म को जानना जाता, जानना है ये है कि क्या जानना है कर्म को, कि कर्म माया है, उसकी सत्ता नहीं है, अथवा वो अपना ही स्वरूप है। आत्मा तो स्वयं है, उसे कोई क्या जानेगा। कर्म सबसे यहाँ पुण्य कर्म और अकर्म से कर्माभाव समझना चाहिए। ठीक है, यहाँ पर कर्म से मतलब यही अकर्म से मतलब है यहाँ पे। हम्म तो कर्म क्या है, अकर्म क्या है, इसमें बड़े बड़े कवि मोहित हो जाते हैं। समझ में आया? अब इसमें क्या है, अब जनरंजन खंजन मंजन, ये खंजन मंजन का मजा तो आता है, भगवान के प्रेम में मजा तो आता है नाच गाने में, परंतु परमात्मा का आनंद नहीं आता है। यही हाल Vedant का भी है। यहाँ भी तर्क युक्ति ने ऐसा सत्यानाश किया कि जो सीधी सीधी बात थी वो भी टेढ़ी हो गई। शरीर अलग अलग है लेकिन उसमें चेतन एक है, है ना। अब चेतन आकाश से भी सूक्ष्म होता है, आकाश ज्ञात ही होता है चेतन से। और फिर जब आकाश ही दो शरीरों में नहीं है तो इस आकाश को भी प्रकाशित करने वाला चेतन दो शरीरों में कैसे हो सकता है? अब शरीर के भेद से चेतन में भेद नहीं होता, लेकिन महाराज युक्तिवादियों ने हैं, जो अवच्छेदक अवच्छेदक अवच्छिन्न की ऐसी झड़ी लगाई है, ऐसी प्रकारता निरूपित की कि एक ही चोट में समझी जाने वाली सीधी बात बड़ी कठिन हो गई, उस पर पर्दे पे पर्दे पड़ गए। इसलिए तर्क युक्ति का पर्दा हटा दो तथा स्वर ताल हैं और अच्छे अच्छे स्वर ताल में गाने वाले भजन आनंद एक तरफ कर दो, वो तो ऐसा ही है जैसा अपनी जीभ में पानी निकाल कर अपना ही अपना ही ओंठ चाटना है ना। लोग अपने ही गले से में से स्वाद निकाल कर अपना ही आनंद लेते हैं, लेकिन ईश्वर का स्वाद नहीं होता है। इसलिए बात को समझना चाहिए। भगवान कहते हैं कि तत्ते कर्म प्रवक्ष्यामि, कर्म प्रवक्ष्यामि, अकर्म प्रवक्ष्यामि, में दोनों प्रकार के परिच्छेद हैं। मैं माने मैं तुम्हें कर्म और अकर्म दोनों बताता हूं, उन्होंने बोला है ना। कर्म क्या है?
कर्म अकर्म का ज्ञान हो जाने पर तत्ते अकर्म ब्रह्म प्रवक्ष्यामि, तुम्हारे लिए उस अकर्म ब्रह्म का निरूपण करता हूं। अथवा तत्ते कर्म जगत प्रवक्ष्यामि, तुम्हारे लिए उस कर्म का निरूपण करता हूं जिसको सुनकर अशुभात संसारा संसारात मोक्ष से, अर्थात इस अशुभ संसार से मुक्त हो जाओगे। इसलिए कर्म समझो, विकर्म समझो और अकर्म समझो। क्यों महाराज ये समझने क्या जरूरत बोलो? तो बोले गहना कर्मणो गति ही है ना, है गहना कर्मणो गति बोला, कर्म की गति बड़ी गहन है, ये ये किस चाल से चल रहा है इसे समझना बड़ा कठिन है। कर्तव्य के विपरीत आचरण का नाम विकर्म है। जीवन में जो कर्मण्यता है, प्रसिद्ध कर्म, विहित कर्म है, इनको ठीक ठीक समझना चाहिए पहले, ठीक है, इनको ठीक ठीक समझना चाहिए। अब आगे का श्लोक क्या है? सत्रहवां श्लोक। हम्म क्या है सत्रहवां श्लोक? हम्म कर्मणो अपि बोधव्यम बोधव्यम चा विकर्मणः। हम्म हम्म <laughs> अकर्मणश्च बोधव्यम गहना कर्मणो गति। कर्म श्रुति स्मृति कर्म का मतलब श्रुति स्मृति प्रतिपादित कर्म का स्वरूप जानना चाहिए। विकर्म का मतलब श्रुति स्मृति निषिद्ध कर्म का स्वरूप भी जानना चाहिए, और अकर्म कर्माभाव या अकर्मण्यता का स्वरूप भी जानना चाहिए, क्योंकि कर्म की गति बहुत गहन है। अब प्रश्न हम चलो यहाँ लेते हैं, ये कर्म विकर्म और अकर्म का क्या स्वरूप है, होता क्या है ये कर्म क्या है? शास्त्र विहित कर्म कर्म शब्द कहे जाते हैं। इससे वर्ण और आश्रमों के लिए जो कर्म बने हैं, ठीक है, वो विहित कर्म समझने चाहिए। इन्हें जानने पर ही इनकी यथावत अनुष्ठान हो सकता है, अतः इन्हें करने के लिए जानना आवश्यक है। इसमें सद्गुण की प्रधानता होती है और विकर्म शास्त्र विरुद्ध कर्म होते हैं, ठीक है। जो विकर्म है वो शास्त्र विरुद्ध कर्म होते हैं, जैसे हिंसा, चोरी, व्यभिचार, इनमें रजोगुण और तमोगुण की प्रधानता होती है। इन्हें त्यागने में के उद्देश्य से जानना आवश्यक है। और अकर्म क्या है? अकर्म कर्माभाव को कहते हैं। कर्म का तक तत्वज्ञ तो अकर्तत्वाभाव से कर्मानुष्ठान करता है, वो वास्तविक अकर्म है। और निष्काम कर्म को भी अकर्म कह सकते हैं, क्योंकि उसमें कर्मफल का बंधन नहीं होता। किन्हीं के मत में संन्यास ही अकर्म है, क्योंकि उसमें सभी काम्य कर्म होता होता है। साधारण लोग अकर्मण्यता का अर्थ बोलते भाई खाली बैठे बोलते ये अकर्म है, ये अकर्म नहीं है खाली बैठना, ठीक है। हम्म अब इसके बाद अठारहवां श्लोक क्या है? हम्म क्या है? कर्मण्य अकर्म यह पश्येद कर्मणि च कर्म यः सा बुद्धिमान मनुष्येषु स युक्तः कृतस्न कर्मकृत, मतलब जो कर्म में अकर्म और अकर्म में कर्म देखता है वही मनुष्यों में बुद्धिमान है, वही योग युक्त सिद्ध योगी है और वही संपूर्ण कर्म करने वाला। यहाँ कर्म करने वाले को बुद्धिमान नहीं कहा, अपितु कर्मों के स्वरूप को जानने वाले को बुद्धिमान कहा है तथा उसी को युक्त और संपूर्ण कर्मों का करने वाला बताया है। इसलिए यहाँ तत्ववेत्ता के लिए कर्म करने का विधान नहीं है, क्योंकि वास्तव में तो कर्म की सत्ता ही नहीं है और ये जानना ही कर्मों के स्वरूप को जानना है। अब इसमें जो कर्मकांडी पंडित लोग हैं उनका कथन है कि जो संध्या उपासना, संध्योपासना, श्रौत या स्मार्त नित्य कर्म किए या कराए जाते हैं, उनका अपना कोई नवीन फल नहीं होता, उनसे केवल प्रत्यवायों की निवृत्ति होती है। अतः इन्हें देखना ही कर्म में अकर्म देखना है तथा उन नित्य कर्मों को न करने से पाप होता है, यही अकर्म में कर्म है। परंतु ये अर्थ ठीक नहीं जान पड़ता यहाँ पर, क्योंकि एक ही काल में कर्म में अकर्म और अकर्म में कर्म नहीं देख सकते आप। वे कहते हैं कि चंद्रमा को हम स्थिर देखते हैं परंतु वो चलता है, ये कर्म में अकर्म देखना है। नाव चलती है तो किनारे के वृक्ष चलते नजर आते हैं, ये अकर्म में कर्म है। किंतु ये अर्थ भी ठीक नहीं है, ये अभी प्रासंगिक नहीं है आजकल, क्योंकि ऐसा जो देखता है उसे तो बुद्धिमान युक्त और सर्वकर्मकृत कहा गया है। ये लक्षण उसमें नहीं घट सकते, ये दोनों अर्थ कर्मकांडियों के लिए। बोध दृष्टि से तो इसका तात्पर्य है कि कर्म और अकर्म दोनों को क्रिया मात्र देखता हुआ उन्हें सर्वाधिष्ठान आत्मा में अध्यस्त देखता है, ठीक है, और आत्मा को निष्क्रिय देखता है, वही मनुष्यों में बुद्धिमान योग युक्त और संपूर्ण कर्मों को करने वाला है। ये अन्वय दृष्टि से वही क्रियावान है तथा अन्वय दृष्टि से क्या वही क्रियावान है, वही निष्क्रिय है, वही क्रिया और वही सब कुछ है। जो ऐसा देखता है वही बुद्धिमान सिद्ध और संपूर्ण कर्मों को करने वाला है। अथवा अकर्म निष्क्रिय आत्मा में कर्मों को अध्यस्त देखता है, अधिष्ठान दृष्टि से कर्मों में निष्क्रिय आत्मा को देखना, यही कर्मों में अकर्म और अकर्म में कर्म देखना है। अच्छा, क्रिया दो प्रकार की हो सकती है, पहला शांत और दूसरी विक्षिप्त। शांत अवस्था में क्रिया बीज रूप से रहती है, यदि ऐसा ना हो तो समाधि से उत्थान होने पर क्रिया नहीं होनी चाहिए। इसका मतलब समाधि में भी शांति रूप क्रिया होती है, इससे सिद्ध होता है कि क्रिया तो रहती परंतु प्रतीत नहीं होती। इसी प्रकार विक्षिप्त अवस्था में शांति, शांति भी रहती है विक्षिप्त में, बीज रूप से रहती है, क्योंकि स्वरूप स्थिति तो क्षण क्षण में होती रहती, सबको होती, पता नहीं है। स्वरूप स्थिति क्षण क्षण में होती रहती है। कैसे? अब देखना, आपने देखा एक थाट आया, दूसरा थाट आया, फिर आया, उसके बीच में कुछ बहुत फ्रिक्शन ऑफ सेकंड के लिए गैप है, नहीं है, वही शांति का बीज रूप है। समझ में आया? इस प्रकार जब क्रिया के बिना कोई अवस्था नहीं तो निष्क्रिय किसे कहें। अतः इस श्लोक का भाव यह है कि स्वरूप या स्वरूप स्थिति ही निष्क्रियता या शांति है, और शांति के समय भी क्रिया रहती है परंतु प्रतीत नहीं होती। यही अकर्म में कर्म देखना है तथा क्रिया में भी शांति को अनुगत देखना, कर्म में अकर्म देखना है। इस दृष्टि से बोधवान सर्वदा निष्क्रिय है।
और अज्ञानी सदा क्रियावान होता है। समझ में आया? हम्म। अब यहाँ प्रश्न हो सकता है, अच्छा ये अन-, ये अ-, अनु-, ये अध्य-, अधिष्ठान अध्यस्त क्या होता है? बहुत लोग पूछते हैं अधिष्ठान अध्यस्त आप बोलते हो, कभी बोलते हैं आधार आधेय बोलते हो, कभी बोलते हो साक्षी और साक्ष्य, ये सब क्या है? चलो बता देते हैं। यहाँ पर यहाँ किसी सत्य वस्तु में भ्रांति से अन्य वस्तु की प्रतीत होती है, वहां अधिष्ठान अध्यस्त भाव होता है। कैसे? जैसे रस्सी में, रस्सी में सर्प की प्रतीति, इसमें जो रस्सी अधिष्ठान है और सांप अध्यस्त है, समझ में आया? अधिष्ठान अध्यस्त। इस अवस्था में अधिष्ठान सत्य और अध्यस्त केवल प्रतीति मात्र। और अब दूसरा क्या, आधार और आधेय क्या होता है? आधार और आधेय, आधार और आधेय दोनों सत्य होते हैं, ठीक है। जैसे पात्र में भरा हुआ दूध है ना, तो यहाँ पात्र और जो आधेय है मतलब दूध, दोनों सत्य हैं। हम्म, ठीक है। पहले वाला हमने बताया ना कि अधिष्ठान सत्य, अध्यस्त सर्प मतलब, अ, अ, अध्यस्त वो असत्य है। इसमें आधार आधे में दोनों सत्य हो गए, ठीक है, मतलब पात्र और ते और दूध। और साक्षी और साक्ष्य में क्या अंतर? साक्षी प्रकाशक या देखने वाले को कहते हैं और साक्ष्य प्रकाश या दिखने वाले को। अब शरीर आदि संपूर्ण संपूर्ण प्रपंच उसका अभाव जो भी दिखाई देता है वो साक्ष्य है, और चेतन आत्मा जिसे सब दिखता है वो साक्षी है। तो इसमें दो मत हैं। अच्छा, इसमें भी अद्वैत Vedant या ज्ञानी लोग साक्षी को सत्य और साक्ष्य को असत्य मानते हैं, लेकिन सांख्य योग और पातांजलि योग और उपा, और उपासक लोग दोनों को सत्य मानते हैं। समझ में आ गया आप ये? हम्म, ये इतना हम, हमने बताया ये क्योंकि प्रसंगवश जानना चाहिए क्या है। हम्म, अब आगे, अब इसमें क्या है, अब वही है, मान लीजिए कुछ भी अगर होता है तो है। अब इसमें जो उन्नीसवां श्लोक क्या है आगे, हम्म, अठारह हो गए थे, निवृत्ति प्रवृत्ति निवृत्ति फल मगवेद। हम्म, अठारह, उन्नीसवां श्लोक क्या है, क्या है? यस्य सर्वे समारंभा हम्म, काम संकल्प वर्जिता ज्ञानादिदग्ध कर्माणम तमाहु पंडितम बुधा, तमाहु पंडितम बुधा। उन्नीसवां श्लोक, जिसके संपूर्ण कार्य कामना और संकल्प से रहित होते हैं तथा ज्ञानाग्नि से समस्त कर्म दग्ध हो गए हैं, उसको बोधवान पुरुष पंडित या तत्ववेत्ता कहते हैं। अब यहाँ प्रश्न ये उठ सकता है कि कामना और संकल्प के बिना तो कोई क्रिया हो ही नहीं सकती, फिर कर्म का आरंभ कैसे होगा? कामना और संकल्प तो हो किंतु परार्थ हो, दूसरों के लिए हित के लिए हो, ठीक है, स्वार्थ या अपने सुख के लिए ना हो, अथवा ऐसा समझो कि ज्ञानाग्नि से दग्ध हो जाने के कारण उसे अपने में कोई कर्म दिखाई ही नहीं देता, उसे संपूर्ण सृष्टि ब्रह्ममयी ही दिखाई देती है, इसलिए यहाँ भी उसके कर्मों को काम और संकल्प से रहित कहा गया है, ठीक है।
क्योंकि जितने भी कर्म अकर्म हैं, उन्हें वो मरुभूमि के जल के समान केवल प्रतीति मात्र देखता है। ज्ञान हो जाने पर भी प्रातिभासिक रूप में कर्म और कर्तत्व रहते ही हैं। अंतर केवल इतना है कि अज्ञान के समय उसमें सत्तत्व बुद्धि थी और अब उसमें केवल सत्ता शून्य प्रतीति मात्र देखता है। इस प्रकार जैसे भुना हुआ चना पूर्वत दिखाई देता है, परंतु उससे अंकुर उत्पन्न नहीं हो सकता, उसी प्रकार बोधवान की सारी क्रियाएं पहले की तरह होती, परंतु वे फल देने वाली नहीं होती। अब उसे कर्म करने की आवश्यकता भी नहीं है, क्योंकि निष्काम कर्म का फल तो बोध है, वो तो हो चुका है। तो अब तो उसके लिए आत्मरति ही प्रधान है। उसके अज्ञान और अज्ञान के कार्य रूप प्रपंच की जड़ उखड़ गई, अर्थात उसे ऐसा अनुभव होता है कि प्रपंच कुछ भी नहीं है। ठीक है, उसको ऐसा अनुभव होगा। हम्म समझ में आया? अभी क्या है कि अब जैसे मान लीजिए आजकल लोग को, लोगों को योगासन की नुमाइश का बड़ा शौक हो गया। हमने देखा भीड़ के सामने लोग बैठते हैं, सिद्धासन बांधकर पद्मासन लगाकर बैठ जाते हैं, पीठ की रीढ़ सीधी करके, आ भाई हम कोई कर्म नहीं कर रहे। अरे पाँव बांधना भी कर्म है, पीठ की रीढ़ सीधी करना भी कर्म है। तुम कर्तत्व पूर्वक कर्म निवृत्त हुए हो ना, तो ये तो कर्म तो कर ही रहे हो। केवल बाहरी कर्म छोड़ देने से अकर्ता नहीं हो गए। अकर्म में भी कर्तत्व है, अकर्म में भी जहां कर्तत्व वहां अकर्म है, कर्म करते हुए भी जहां कर्तत्व नहीं वहां अकर्म। इस बात को समझना पड़ेगा, ठीक है। हम्म मतलब असल में यहाँ अकर्तत्व के ज्ञान से तात्पर्य है, कर्तत्व निस्वभाव है। बौद्ध लोग कहते हैं कि कर्तापन निस्वभाव है, इसलिए शून्य है। सांख्य लोग कहते हैं कि कर्तत्व प्रकृति का है, इसलिए हमें कर्तत्व नहीं, हम असंग है। अब वेदांतियों का कहना है कि कर्तत्व के भीतर जो साक्षी बैठा हुआ है वो साक्षी वास्तव में अद्वितीय ब्रह्म है, इसलिए द्वैत प्रतिभास मात्र है। उसमें कर्ता, कर्म और कर्मफल ये सब बिना हुए ही मिथ्या भासित हो रहे हैं। केवल कर्तत्व की निस्वभावता के ज्ञान से कोई अकर्ता नहीं हो सकता। अधिष्ठान ब्रह्म के रूप में अपने आप को जानकर ही कर्तत्व से मुक्त हुआ जा सकता है। साक्षी भी तब तक वस्तुतः कर्तत्व से मुक्त नहीं जब तक वो अपने को परिच्छिन्न साक्षी समझता है। यदि वह एक देह का साक्षी है, एक कर्ता का साक्षी, तो वो कर्तत्व से मुक्त नहीं है। ये सब साक्षी भाव धारण कर रहे हैं। हम्म अब ये सब साक्षी भाव धारण कर रहे हैं, करते हैं, तो उसमें कर्तापन है कि नहीं? है कि नहीं? अगर आप आधे घंटे तक साक्षी होकर बैठे रहे मान लीजिए आज, तो तुम्हारा आधा घंटे का साक्षीपन बनावटी हुआ कि नहीं, ये समझा है कभी? इसलिए अकल से काम करो भाई। तुम्हारा, तुम्हें मनुष्य शरीर प्राप्त हुआ है, तुम अपने को सीओ मत, किसी के साथ जोड़ो मत, सटाओ मत। बुद्धिमान होकर, युक्त होकर सारे कर्म करते हुए भी उनको कैंची से काट दो। तुम अद्वितीय ब्रह्म और सारे कर्म करते हुए भी अकर्ता हो, ठीक है। हम्म <laughs> उन्नीसवां में लिखा ना, ज्ञानाग्नि ज्ञानाग्नि दग्ध कर्माणम तमाहु पंडितम बुधा। ठीक है, तमाहु पंडितम बुधा। <laughs> ज्ञानी लोग, विद्वान लोग जिसको पंडित पंडित कहते हैं, वो पंडित है। समझ में तमाहु पंडितम बुधा। वो विद्वान नहीं कहा जा सकता जो यत्र वया, वैयाकरणा तत्र वैदिका। वैयाकरणों की सभा में बोले कि मैं वेद का विद्वान हूँ। समझ में आया? जहाँ वैयाकरण के बात हो रही व्याकरण की, वहाँ बोले मैं वेद का विद्वान हूँ। ऐसा व्यक्ति विद्वान नहीं कहा सकता। तत्र वैयाकरणा तत्र वैदिका। उसके बाद क्या है? तत्र यत्र वैदिका तत्र वैयाकरण। और जहाँ वेद के पंडित बैठे हो, बोले कि मैं व्याकरण का पंडित हूँ, तो वो वहाँ विद्वान नहीं। समझ में आया? मतलब यत्र चोभयम तत्र नो भयम। जहाँ वेद व्याकरण दोनों के पंडित हो, वहाँ कहे कि दोनों में से किसी भी विषय का विद्वान नहीं हूँ। ऐसे काम नहीं चलता। विद्वान लोग जिसके वैदुष्य को स्वीकार करें वही पंडित है। पंडित वो होता है जिसकी बुद्धि में सद असद विवेकनी पंडा उदय हो जाती है। ये विवेक बड़ा अद्भुत है, विलक्षण है, सत असत का ज्ञान कराता है। सब लोग कहते हैं कि हम सद असत का विवेक करें, लेकिन यदि हम्म, यदि असत और सत, मान लो असत, मान लो जो असत मान लीजिए कोई वो है, है? असत मान लो भैंस है और सत गाय है, और हम उसको पहचान जाएँ कि ये तो भैंस है और ये गाय है, तो क्या सत असत का विवेक हुआ? अरे भाई, ये असत तो उसको कहते हैं जो होता ही नहीं। समझ में आया? सत असत के विवेक में द्वैत रहता ही नहीं, यहाँ ये समझो। फिर विवेक कहाँ से होगा? वो विवेक नहीं, अनुभव है। सच्ची पं, सच्चा पंडा कौन? ब्रह्म विद्या है। वो जिसको प्राप्त हो गई उसका नाम हो गया पंडित। हैं? अब देखो, चित और अचित में द्वैत होता है। सामान्य दृष्टि से एक जड़ है, दूसरा चेतन है, लेकिन चूँकि जड़ लेकिन जड़ चूँकि चेतन के बिना मालूम नहीं पड़ता, इसलिए चेतनाश्रित है। और जब आश्रय है चेतन और आश्रित है जड़, तो जड़ रूप आश्रित अपने अत्यंता भाव के अधिष्ठान चेतन में भास रहा है। समझ में आया? इसलिए जड़ भी मिथ्या है, असत है। अच्छा, आनंद और दुख दो है ना? हाँ, होते ही नहीं होते। दुख कहाँ दिख रहा है? दुख अपने परम प्रेम प्रेमास्पद आत्मा में दिख रहा है, लेकिन आत्मा तो दुख के अत्यंता भाव का अधिष्ठान है और वहीं दुख दिख रहा है, इसलिए दुख क्या हो गया? मिथ्या। समझ में आ रहा है? फिर असत क्या है? असत तो उसी को कहते हैं जो नहीं है, उसका अत्यंता भाव अपने अधिष्ठान में ही दिख रहा है, इसलिए असत भी नहीं है। तब पंडित का अर्थ समझ में आया? तब पंडित का अर्थ <laughs> पंडित का अर्थ क्या हुआ? यही हुआ कि क्या हुआ है? पंडित पंडित का अर्थ क्या हुआ?
ज्ञानाग्नि दग्ध कर्माणम तमाहु पंडितम बुधा। ज्ञानाग्नि के द्वारा कर्ता कर्म कर्म फल, ये तीनों जिसके जड़ में दिखाई पड़ते हैं, वो प्रत्येक चैतन्य भिन्न ब्रह्म ज्ञान से जल चुका है, जिसका उसका नाम होता है पंडित। उस पंडित के जो समारंभ है उनको देखो, ये जो काम करता है उसमें कोई काम संकल्प नहीं, भोग संकल्प नहीं। यस सर्वे समारंभा काम संकल्प वर्जिता। हम्म, काम संकल्प वर्जिता मतलब उसके द्वारा सब काम हो रहे हैं, लेकिन उसमें काम संकल्प नहीं है। हम्म, समझे? क्योंकि ज्ञान की आग से सब संकल्प जल गए हैं। अब बोलेंगे अच्छा महाराज जितने पाप हुए जल जाएं तो ठीक है, लेकिन पुण्य पुण्य बच जाए। जैसे पाप जल जाए वो छूटे नहीं, वैसे पुण्य भी जल जाए और छूटे नहीं। अरे भाई, महात्मा का जीवन पाप पुण्य से नहीं चलता, महात्मा का जीवन तो उसी की मौज से चलता है। जैसे चिदस्तु संविदस्तु प्रतीत मात्र तरंगायमान हो रही है, वैसे ही महात्मा का जीवन है। ना वो कर्म का करता है और ना वो कर्म का फल है, हैं? यहाँ वहां तो ये सब कुछ है ही नहीं। ठीक है, आशा है आपको जरूर समझ में आया होगा। कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब करें और लोगों तक पहुंचाएं। ठीक है, ओम शांति शांति शांति।